राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो दर्शन करिए हमारी प्यारी सी, छोटी सी, क्यूट सी राधा रानी की, हमारी प्यारी सी लाडो के। देखो कितना सुंदर लग रहा है इनका मुखमंडल। है <laughs> आपको हमारी प्यारी सी लाडो कैसी लग रही हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और राधे राधे ज़रूर लिखना। तो आज हमारे कन्हैया बने हैं राधा रानी। तो राधा रानी क्यों बने हैं? क्योंकि आ रही है राधाष्टमी, यानी कि हमारी लाडो का प्राकट उत्सव। तो वीडियो में आगे हम बताएँगे कि राधा रानी का जन्मोत्सव कब है, कैसे मनाना है, क्या क्या करना है और क्या भोग लगाना है। लेकिन उसके पहले जान लेते हैं कि हमारे राधा रानी का प्राकट्य कब हुआ था, कैसे हुआ था। आप सब शायद यही जानते हो कि राधा रानी का जन्म हुआ था बरसाना में, लेकिन बरसाना उनका जन्म स्थान नहीं है। उनका जन्म स्थान है रावल। रावल में कीर्ति माँ और वृषभान जी के घर राधा रानी का जन्म हुआ था, लेकिन असली में जन्म नहीं हुआ था। संसार के दृष्टि से उनका जन्म हुआ था, उनके माता पिता वृषभान जी और कीर्ति माँ हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। चलिए हम आगे कहानी बताते हैं क्या हुआ था, कैसे हुआ था और कैसे राधा रानी आई वृषभान जी और कीर्ति माँ के पास। तो कीर्ति माँ गर्भ से थी। उनको ऐसा लग रहा था कि मेरा गर्भ है और मैं बच्चे को जन्म देने वाली हूँ। कीर्ति माँ अपने बिस्तर में लेटी हुई थी अपने महल में, और वृषभान जी सुबह सुबह यमुना मैया के दर्शन करने गए थे। यमुना मैया के दर्शन करने जब वो गए तो वहाँ पर उन्हें बहुत बड़ा कमल दिखाई दिया। इतना सुंदर कमल था, बड़ा सा था, तो उन्हें ऐसा लगा कि मैं इस कमल को ले लूँ। तो बहुत आकर्षित हुए, तो कमल के पास बैठ पहुँचे, कमल को उठाया और कमल इतना शोभायमान था, इतना उसमें प्रेम था कि उन्होंने कमल को गोद में उठा के गले से लगा लिया और वहीं पर बेहोश हो गए। और जब फिर होश आया तो उस कमल को लेके महल की ओर दौड़े और अपने आप ही दौड़ रहे थे। उन्हें होश भी नहीं था कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या कर रही हूँ। और जब महल की तरफ बढ़े और कीर्ति माँ के पास पहुँचे तो कीर्ति माँ लेटी हुई थी। उन्हें हल्का हल्का मीठा मीठा दर्द हो रहा था गर्भ में, ऐसा लग रहा था बस अभी बच्चा आने वाला है। उनके पास पहुँचे और उन्हें ये जो कमल उन्हें मिला था, कमल दिया कीर्ति माँ ने जैसे ही कमल लिया, इतना कमल में तेज था कि वो भी बेहोश हो गई, यानी कि हर कोई बेहोश हो गया। वृषभानु जी बेहोश हो गए और कीर्ति माँ भी बेहोश हो गई। और जब उन्हें होश आया तो उनके सामने थी राधा रानी बाल रूप में, और उन्हें लगा कि राधा रानी ने मेरे गर्भ से ही जन्म लिया। तो ऐसे प्रकट हुआ था हमारी राधा रानी का।
लेकिन राधा रानी ने प्रकट होने के बाद भी अपनी आँखें नहीं खोली थी। कहते हैं कि ग्यारह महीने तक उन्होंने अपनी आँखें नहीं खोली थी, जब तक उन्हें प्रभु श्री कृष्ण के दर्शन नहीं हो गए। जब उन्होंने प्रभु श्री कृष्ण के दर्शन कर लिए तभी आँखें खोली थी, क्योंकि उन्होंने गोलोक धाम में वचन दिया था प्रभु को कि मैं प्रथम दर्शन आपके ही करूँगी। तो ये है अद्भुत प्रेम।
तो शास्त्रों के अनुसार राधा रानी का प्राकट्य दोपहर के बारह बजे हुआ था, लेकिन ब्रज के अनुसार राधा रानी का प्राकट्य सुबह ब्रह्म मुहूर्त में हुआ था। तो आपको क्या करना, ब्रह्म मुहूर्त में उठना है और सारे अपने नित्य कर्म करके, स्नान करके राधा रानी को पंचामृत से स्नान कराना है। अगर आपके पास राधा रानी का विग्रह है तो राधा रानी के विग्रह को, अगर विग्रह नहीं है तो भगवान श्री कृष्ण है तो भगवान श्री कृष्ण को के विग्रह को स्नान कराएं और भगवान श्री कृष्ण को ही राधा रानी का रूप दें, क्योंकि दोनों एक ही हैं। अगर आपके पास भगवान श्री कृष्ण का भी विग्रह नहीं है तो आप राधा कृष्ण की फ़ोटो ले आइए, फ़ोटो की सेवा करिए। उसके बाद फिर उन्हें स्नान कराने के बाद, श्रृंगार करने के बाद उन्हें भोग लगाइए। सुबह सुबह आप प्रथम बाल भोग लगा सकते हैं, माखन मिश्री लगा सकते हैं, दूध का भोग लगा सकते हैं, फल का भोग लगा, लगा सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद उनको भोजन में यानी कि राजभोग में बनाइए मालपुआ और अरबी की सब्जी, क्योंकि हमारे राधा रानी को अरबी की सब्जी यानी कि घुइयाँ की सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद है। और हमारी राधा रानी पाक कला में इतनी निपुण है, इतनी निपुण है कि जो भी भोजन बनाती हैं सिर्फ एक बार बनाती हैं, उसके बाद उसको नहीं बनाती, दूसरा बनाती हैं। यानी कि कोई भी जो डिश होती है जो हम लोग बनाते हैं तो बार बार बनाते हैं, वो सिर्फ एक ही बार बनाती हैं। यानी कि इतनी निपुण है, इतनी कलाएँ आती हैं उनको पाक कला की अद्भुत, बहुत अच्छा भोजन बनाती हैं, क्योंकि स्वयं में वो अन्नपूर्णा है। उसके बाद आप उनको भोग लगाइए। तो आप पूरा दिन का व्रत भी रख सकते हैं। अगर व्रत नहीं रखना है दोपहर के बारह बजे के बाद आप भोजन कर सकते हैं। अगर पूरा दिन का व्रत रख लेंगे तो अच्छा ही रहेगा, दूसरे दिन पारण करें। तो राधा अष्टमी का व्रत है तेईस सितंबर 2023 को, इसी दिन ही राधाष्टमी है और हमें व्रत भी रहना है। लेकिन व्रत की शुरुआत हो जाएगी एक दिन पहले, यानी कि बाईस तारीख को।
और इस दिन से यानी कि बाईस तारीख से हम ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे और सात्विक भोजन करेंगे। फिर दूसरे दिन यानी कि तेईस तारीख को व्रत रखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे। अगर आपके मन में राधाष्टमी लेकर कोई प्रश्न है तो हमसे कमेंट बॉक्स में उस प्रश्न को ज़रूर पूछेगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। हरे कृष्णा, राधे राधे।